अलो दोस्तो वेलकम बेक टो टेऐनिकल मस्टर युटूब चैनल डूस्तो टेकनिकल मस्टर युटूब चैनल में आप लोग को स्वाहवत है तो आज कर आप लोग बताने वाला है हिए जो वर्ट्सएप का कोंटेक होता है WhatsApp में अगर आप लोग को बार-बार कोई परेशन कर रहा है, बार-बार मेसेज कर रहा है तो उस contract को कैसे delay करते है WhatsApp से तो दोस्तो अगर चैनल पर आप लोग नहीं है तो चैनल को subscribe कर दे वीडियो को like कर दे और share भी कर दे दोस्तो बिना देरी करते हुए हमरे वीडियो को शुरू करते है तो चलो सबसे पहले हम लोग अपना WhatsApp जो है WhatsApp के एट में जाएंगे यह देखे दोस्तो यह जो contract है इसको आज हम लोग delete करके दिखाएंगे दोस्तो यहाँ पर जाते यह देखे इसमें जा गया भी view contact में गया उसके नीचे कहीं पे यहाँ पे just block आ रहा है बट हम लोग को जो इसका delete करना है permanently वो नहीं आ रहा है जो contact delete करने का option है वो कहीं पे नहीं जा रहा है तो दोस्तो इसके लिए हम back जाते हैं और जाते हैं अपने phone के डाइलर में तो जिसका जो जो भी number से आपको comparison कर रहा होगा उस number को आपने phone पे save कियोंगे तो अगर save कियोंगे तो यहाँ से आप उस name को search करें जोस्तो search करने के बाद इस number को view कर ले view करने के बाद जो देखें यहाँ पे यह उसका नमबर जो है वो वी होके आ गया। जो तो अभी यहां पे जो नीचे टीड़ दिख रहा है more उसके उपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो पहले औला डिलेट का option आ रहा है। इसको डिलेट कर दे और इसको डिलेट करके हमेशा के लिए डिलेट कर दे। तो दोस्तो अभी चलते हैं हम लोग हमरे WhatsApp था इस्कीन पे दोस्तो यह देखे जो हम लोग का यह था नमबर था अभी यहां से जो ने में हो चला गया अजिस्ट नमबर बचा है तो दोस्तो अभी आपको क्या करना है इसके उपर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद इसमें ट्री small option में आप लोग दिख रहा है तो simply ब्लॉग पे क्लिक करना है और यहां पे अभी option आ रहा है confirmation की है तो ब्लॉग के क्लिक करके हम लोग इस number को ब्लॉग भी कर देंगे तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करे, share करे और हमारे channel को subscribe करे Thank you for watching